नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 9.1 का छठवां प्रश्न हम करने जा रहे हैं। प्रश्न है 1.5 मीटर लंबा एक लड़का 30 मीटर ऊंचे एक भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है तब उसकी आंख से भवन के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री से 60 डिग्री हो जाता है। बताइए कि वह भवन की ओर कितनी दूरी तक चलकर गया है। तो आइए बच्चों, इसे आकृति के माध्यम से हम समझने का प्रयास करते हैं कि यह प्रश्न आखिर है क्या। बच्चों देखिए, मान लेते हैं कि यह है पृथ्वी, हम हमेशा पृथ्वी को नीचे की ओर ही लेंगे, ठीक है बच्चों। और यहां पर 1.5 मीटर लंबाई का एक लड़का खड़ा है। बच्चों आमतौर पर कभी ऐसे किसी चीज की लंबाई दी होगी, किसी लड़के की या किसी की, तो हमें वो मेंशन करनी है, हमने उसको इग्नोर नहीं करना। नॉर्मली पिछले क्वेश्चंस में आपने देखा होगा भूमि पर एक बिंदु से, तो हम भूमि पर ही बिंदु लेते हैं, परंतु यहाँ लड़के की लंबाई 1.5 मीटर दी गई है तो हमने यह लेनी है। और 30 मीटर ऊंचे एक भवन, यहां पर 30 मीटर ऊंचा एक भवन है इस प्रकार से, ठीक है। तो इस भवन की ऊंचाई हमें दी गई है 30 मीटर, ठीक है बच्चों। यदि इस ब-, यह बच्चा यहां से देख रहा है ना अपनी आंख से, तो यह यहां से भूमि पर से तो नहीं देख रहा, यह 1.5 मीटर इसकी लंबाई है, यह अपनी आंखों से देखेगा तो यहां से देखेगा भवन की ओर, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जो इसकी लंबाई है यहां पर धरती के समांतर हम एक रेखा खींच देते हैं इस प्रकार से, इस प्रकार से। और अब इसकी आंख से भवन की ऊंचाई का उन्नयन कोण ये, तब उसकी आंख से भवन के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री से 60 डिग्री, यानी अभी 30 डिग्री है इस प्रकार से, ठीक है बच्चों। अब आप देखिए भवन की कुल ऊंचाई थी 30 मीटर, उसमें से ये 1.5 मीटर है तो यह भी होगा 1.5 मीटर, तो ये जो बाकी रह गया ये कितना होगा, 30 में से 1.5 माइनस कर देंगे। मैं इसको लिख देता हूं, 30 में से 1.5 माइनस करो तो आता है 28.5 मीटर, और 1.5 मीटर ये है। याद रखना ये भूमि है, यहां से इसकी पूरी ऊंचाई है 30 मीटर भवन की, 1.5 मीटर लड़के की थी, उसकी, उसके सिर के बराबर हमने यहाँ पे इतना 1.5 अलग रख दिया, बाकी ये जो है यह उसके सिर से ऊपर भवन की ऊंचाई तक की हाइट है, जो कि 30 में से 1.5 माइनस करने पर आई 28.5 मीटर। इन बिंदुओं के हम नाम रख देते हैं। मान लीजिए यह बिंदु है ए, कुछ भी रख सकते हैं, यह बी, यह सी, यह डी, यह ई, ठीक है बच्चों।
अब बच्चों हमें निकालना है यह, अब थोड़ी देर में यह जो लड़का है इस बिंदु से यह भवन की ओर कुछ दूरी गया, ठीक है। मान लीजिए यह यहां तक आ गया, तो अब इसकी आंख से भवन की शिखर का उन्नयन कोण यह जो है यह 60 डिग्री हो गया, ठीक है बच्चों। हमें निकालना है यह, इस बिंदु का नाम हम रख देते हैं एफ। हमें निकालना है यह कितनी दूरी चलकर गया, ई एफ हमें निकालना है। तो बच्चों कैसे निकलेगा, सबसे पहले हम लेंगे यह पूरा त्रिभुज ए बी ई, यह पूरा त्रिभुज in triangle A B E. देखिए ये हम अब हम डी सी की तो बात ही नहीं कर रहे, हम सिर्फ इस त्रिभुज की बात करेंगे, ठीक है बच्चों। ए बी हमें पता है ना 28.5, यानी कि परपेंडिकुलर हमें पता है, और बेस, बेस है यह पूरा बीई। हम इस त्रिभुज की बात नहीं कर रहे, हम इस पूरे त्रिभुज की बात कर रहे हैं, तो इसमें बेस होगा बीई, यानी बेस परपेंडिकुलर पर बेस होता है टेन थीटा, और थीटा अभी है 30 डिग्री, थीटा है अभी 30 डिग्री। तो देखिए बच्चों परपेंडिकुलर कितना है 28.5 मीटर, बेस, बेस है बीई, ठीक है बच्चों। टेन थर्टी की जो वैल्यू होती है बच्चों वो होती है एक बटा रूट तीन, यहां से आया 28.5 मीटर। अब बच्चों देखिए बीई किसके बराबर है, B F plus F E. हम मान लेते हैं कि वह एक्स मीटर चलकर आया, एक्स यानी ई से एफ की जो दूरी है वह है एक्स मीटर, ठीक है बच्चों। तो इसका मतलब वह चला, बीई किसके बराबर होगा, E F plus B F, E F plus B F, E F है एक्स प्लस बी एफ, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं।
तो बी एफ प्लस एक्स जब एक के साथ गुना होगा तो ये बन जाएगा एक्स प्लस बी एफ बराबर है 28.5 गुना रूट तीन के। इसको ले लो इक्वेशन नंबर वन। अब हम लेंगे बच्चों छोटा त्रिभुज, ये वाला, ये वाला छोटा त्रिभुज ए बी एफ। तो हम लिखते हैं in triangle A B F, देखिए ध्यान से, परपेंडिकुलर हमें पता है 28.5 है, तो परपेंडिकुलर बटा बेस यह हो जाएगा टेन। अब जो कोण होगा वह हो जाएगा 60 डिग्री, क्योंकि हम अब यह वाला त्रिभुज ले रहे हैं, और परपेंडिकुलर है 28.5 मीटर बटा बेस है, बेस है बी एफ। तो बच्चों टेन सिक्सटी की जो वैल्यू होती है वह होती है रूट तीन बराबर 28.5 मीटर, यहां पॉइंट भी है, बटा बी एफ। यहां से देखिए बच्चों, इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, बी एफ रूट तीन से गुना हो जाएगा, गुना रूट तीन बराबर 28.5 मीटर, और यहां से बी एफ कितना आ गया 28.5 मीटर बटा रूट तीन। इसको ले लो इक्वेशन नंबर दो। अब बच्चों from equation one and two, मैं अभी आपको करके दिखाता हूं। From one and two, equation one में x प्लस बी एफ बराबर था अट्ठाईस पॉइंट पांच रूट तीन, और इक्वेशन टू में बी एफ की वैल्यू हमें ये आ गई। तो बी एफ की यह जो वैल्यू है यह इक्वेशन नंबर वन में रख देंगे, तो हमें प्राप्त होगा x प्लस बी एफ की जगह ये लिख दो अट्ठाईस पॉइंट पांच बटा रूट तीन मीटर बराबर अट्ठाईस पॉइंट पांच रूट तीन। अब यह एक इक्वेशन बन गई है, इसे हमने हल करना है। आइए देखते हैं कैसे हल होगा ये। देखिए बच्चों, x बराबर हो जाएगा अट्ठाईस पॉइंट पांच रूट तीन, ये यहां पर पहले से है। यह जो रकम है यह x के साथ प्लस हो रही है, उधर जाएगी तो क्या हो जाएगी बच्चों, माइनस हो जाएगी।
सॉरी बटा रूट तीन। आइए हम इसे हल करते हैं। इसके नीचे कुछ नहीं है तो लघुत्तम है एक, x बराबर रूट तीन और एक का लघुत्तम आ गया रूट तीन। रूट तीन को एक से भाग किया रूट तीन, रूट तीन जब इससे गुना होगा तो ये बन जाएगा अट्ठाईस पॉइंट पांच रूट तीन गुना रूट तीन तीन, तो यह इससे गुना होगा माइनस रूट तीन को रूट तीन से भाग किया एक, एक को अट्ठाईस पॉइंट पांच से गुना किया तो यह आ गया अट्ठाईस पॉइंट पांच। अब बच्चों इसे हम हल करेंगे यहां पर, मैं इसे आगे यहां पर इसे हल कर देता हूं। अब हम क्या करेंगे बच्चों, देखिए x बराबर इन दोनों में से 28.5 कॉमन ले लो, तो यहां से बचा तीन माइनस 28.5 कॉमन चला गया तो बाकी बच गया एक बटा नीचे है रूट तीन। यह आ गया 28.5 गुना तीन में से एक निकाला दो बटा रूट तीन, जो कि आ जाएगा 28.5 को दो से गुना करने पर आएगा सत्तावन बटा रूट तीन। अब बच्चों आपको ध्यान है, हमने पहले भी कहा था कभी भी रूट तीन नीचे हर में नहीं छोड़ना, इसका परिमेयकरण करना पड़ेगा। तो देखिए सत्तावन बटा रूट तीन, रूट के नीचे तीन है तो इसको ऊपर नीचे रूट तीन से ही गुना कर देंगे। ऊपर आ जाएगा सत्तावन गुना रूट तीन बटा नीचे आ जाएगा रूट तीन गुना रूट तीन तीन। तो देखिए तीन से सत्तावन कट जाएगा, उन्नीस तीन सत्तावन। तीन से तीन नहीं काटना क्योंकि ये तीन है, ये रूट तीन है, ये आपस में नहीं कट सकते। तो इसका अर्थ क्या है, x कितना आ गया उन्नीस रूट तीन बटा बटा कुछ नहीं है। ठीक है बच्चों, तो x की वैल्यू आ गई उन्नीस रूट तीन। और बच्चों x क्या था, x था E से F की दूरी, यानी जो उस लड़के ने E से F की दूरी तय की थी। तो इसका मतलब प्रश्न था वह भवन की ओर कितनी दूर तक गया, हम लिखेंगे वह भवन की ओर उन्नीस रूट तीन मीटर गया। ठीक है बच्चों, तो बच्चों देखिए इस प्रश्न में हमें दिया गया था 1.5 इसकी हाइट है, तो हमने 30 में से 1.5 माइनस करके यह ऊपर ऊपर वाला ले लिया। उसके बाद इसको ये नीचे डी और सी को हमने देखना ही नहीं है। फिर हमारे पास ये दो त्रिभुज बन जाएंगे, एक यह छोटा और एक यह बड़ा। सबसे पहले बड़ा त्रिभुज लिया, उससे हमें यह इक्वेशन प्राप्त हुई। छोटा त्रिभुज लिया, उससे हमें यह इक्वेशन प्राप्त हुई। दोनों इक्वेशनों का प्रयोग करके हमने x की वैल्यू निकाली और x जो था वही था उसकी दूरी जो उसने तय की थी। तो आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न समझ आया होगा। यदि किसी भी स्टेप से आपको यह प्रश्न समझ ना आया हो तो आप वापिस जाकर थोड़ा सा वीडियो पीछे ले जाकर उस स्टेप को दोबारा देखकर अच्छे से समझ सकते हैं। तो आशा करता हूं आपको इस वीडियो के माध्यम से यह प्रश्न समझ आया होगा। यदि आप इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहां पर आप बाकी प्रश्नों के वीडियोस देख सकते हैं और उन्हें अच्छे से समझ भी सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।